नमस्ते। एक बार फिर the Jaipur dialogues में आपका स्वागत है जयपुर से। और आज हम बात करेंगे ऐसे महत्वपूर्ण विषय की जिसके बारे में jaipur dialogues और मैं लगातार बोलते रहे हैं और वह कार्य अंततः होने वाला है ऐसा लगता है, क्योंकि उसका आरंभ हो गया है। जी हाँ, हम बात करने जा रहे हैं सिंधु नदी समझौते की, जिसको कि Indus Waters Treaty के नाम से जाना जाता है। ये Indus Waters Treaty क्या है? यह Indus Waters Treaty भारत और Pakistan के बीच में 19 सितंबर 1960 को हस्ताक्षरित किया हुआ एक दस्तावेज है, एक ट्रीटी है, एक समझौता है। और Indus Waters Treaty कराची में अयूब खां और पंडित जवाहरलाल नेहरू इनके दोनों के बीच में हस्ताक्षरित हुई थी। और इस हस्ताक्षर करने के कई कारण थे, उसमें से एक कारण ऐसा बताया जाता है कि पंडित नेहरू ऐसा सोचते थे कि यदि वे इस ट्रीटी को हस्ताक्षरित कर देंगे तो Pakistan जो है वो फिर चीन के साथ यदि भारत का कोई युद्ध होता है तो उसमें वो तटस्थ रह जाएगा। यह वैसे तो उनकी खाम ख्याली थी, क्योंकि Pakistan ने पूरी की पूरी शक्सगाम वैली जो थी वो चीन को उसके बाद हस्तांतरित कर दी। यह शक्सगाम वैली जो है वो गिलगित बाल्टिस्तान में हुआ करती थी और शक्सगाम नदी क्या ये नदी की ये घाटी है और यारकंद जो बड़ी नदी है तरीम बेसिन की चीन की, उसमें जाकर ये मिलती है। और इस पूरी घाटी को लगभग 6000 स्क्वायर किलोमीटर से अधिक क्षेत्र को इन्होंने चीन को दे दिया, यह कहते हुए कि ये जो नदी है शक्सगाम नदी और ये जो शक्सगाम वैली है ये वाटरशेड के चूंकि उस तरफ है और ये इसका जो पानी है वो जाके तरीम बेसिन में ड्रेन होता है, इसलिए चीन का कहना सही है। और चीन ने भी, ये भी इनकी जो हस्तांतरण हुआ था वो एक फिजिकल हस्तांतरण तो हो गया था, साथ में ये भी था कि इसका जो है फाइनल निपटारा तब होगा जब भारत और Pakistan के बीच में जम्मू और कश्मीर का मामला पूर्ण रूप से सुलझ जाएगा। तो 19 सितंबर 1960 को यह ट्रीटी साइन होती है और यह पूर्वगामी रूप से होती है, यानी कि यह 1 अप्रैल 1960 से प्रभाव में आ जाती है। अब स्थिति यह है कि इसमें 12 आर्टिकल्स हैं, 12 आर्टिकल्स के अलग-अलग प्रावधान हैं। जो स्थिति बनती है उसमें यह स्थिति बनती है कि 20% पानी जो पूरा का पूरा जो सिंधु नदी की जो घाटी है और सिंधु नदी की जो सारी सहायक नदियां हैं उनमें जितना पानी आता है उसका केवल 20% बाहर भारत को मिलेगा, बल्कि 20% से कुछ कम 19.7 या इस तरह से कुछ उसका प्रतिशत आता है। और इसमें यह है कि जो पूर्वी नदियां हैं, पूर्वी नदियां मतलब रावी, ब्यास और सतलज, इनका पूरा का पूरा पानी जो है वो भारत उपयोग में लाएगा और उसमें किसी भी प्रकार की कोई बाधा नहीं होगी। और पश्चिमी नदियां जो हैं वो है चिनाब, झेलम और सिंधु नदी, इनका जो पानी है वो पूरा का पूरा Pakistan के उपयोग में आएगा। भारत को इसमें पानी के बांध बनाकर और उससे बिजली उत्पादन करने की अनुमति है और जो खेती के लिए जितना पानी आवश्यक है उतना पानी वो रन ऑफ तरीके से ले सकते हैं, ऐसा भी उसमें प्रावधान है। तो भारत ने बहुत सारे बांध बनाए हैं और इन बांधों को लेकर लगातार Pakistan इसमें हस्तक्षेप करता रहा है, समस्याएं उत्पन्न करता रहा है। इसमें एक डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का भी एक तरीका दिया हुआ है और ये जो डिस्प्यूट रेजोल्यूशन का जो तरीका है वो इसके आर्टिकल, तो आर्टिकल 4 में है शायद, ये मैं बता रहा हूँ आपको। Provisions, provisions regarding western rivers है आर्टिकल, आर्टिकल 2 है provisions regarding eastern rivers, article 1 इसकी डेफिनेशंस है, आर्टिकल 3 इसका प्रोविजन रिगार्डिंग वेस्टर्न रिवर्स है, फिर आर्टिकल फोर ईस्टर्न वेस्टर्न दोनों का है। और आर्टिकल पाँच है फाइनेंशियल प्रोविजन, और फाइनेंशियल प्रोविजन भी बड़ा विचित्र था कि यानी एक तो अस्सी प्रतिशत पानी भारत ने दिया Pakistan को, और इस अस्सी प्रतिशत पानी के साथ साथ भारत ने 62 मिलियन पाउंड, जी 62 मिलियन पाउंड भारत ने Pakistan को देने का एक स्वीकारोक्ति की कि भारत Pakistan को बासठ मिलियन पाउंड और देगा, अस्सी प्रतिशत पानी देगा, साथ में बासठ मिलियन पाउंड देगा। और उस समय का बासठ मिलियन पाउंड आज के युग में आप करके देखें तो वो जो है बासठ मिलियन पाउंड यानी कि 6.2 करोड़ पाउंड स्टर्लिंग जो है हमारे लिए आज 6.2 खरब, यानी कि छः को एक आप सौ से और गुणा कर लीजिए, यानी 600 खरब रुपए, छः छः सौ करोड़ रुपए आज के युग में वो होगा। उस टाइम का 6.2 मिलियन पाउंड, अगर आज 6.2 मिलियन 62 मिलियन पाउंड स्टर्लिंग हो, यानी 6.2 करोड़ पाउंड स्टर्लिंग होगा, तो उसको आप 100 से गुणा कर दीजिए, इतना आज वो हो जाता है। तो ये पैसा और भारत ने दिया, ये उस समय की बात है, 1960 की बात, इतना पैसा भी दिया। पैसे देने के बाद फिर एक्सचेंज ऑफ डेटा इसका भी किया, स्वीकारोक्ति कि हम आपस में एक दूसरे को डेटा एक्सचेंज करेंगे, मतलब हमारी जितनी भी पानी की जितना भी डेटा होगा वो सीक्रेट डेटा भी होता है कई बार। हाँ, देखते हैं कि आसानी से चीन जो है भारत को कोई डेटा नहीं देता पानी का, लेकिन भारत ने, क्योंकि भारत अपर राइपेरियन है, अपर राइपेरियन मतलब जहाँ से पानी नीचे जाता है। और एक आर्टिकल आठ में परमानेंट इंडस कमीशन भी बनवाया, बीच में वर्ल्ड बैंक को पंच भी बनाया, पंच में बना के फिर आर्टिकल नाइन में जो सेटलमेंट और डिफरेंस और डिस्प्यूट है उसमें भी न्यूट्रल एक्सपर्ट एक वर्ल्ड बैंक से बनवाने की बात की। और उसके बाद फिर ये भी माना कि साहब की एक कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन जो है वो यदि न्यूट्रल एक्सपर्ट की बात जो है वो नहीं मानी जाएगी तो कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन मतलब हर तरह से अपने हाथ बांध लिए। फिर जनरल प्रोविजन के आगे फाइनल प्रोविजन में इसमें ये है, कहता है कि साहब की प्रोविजंस ऑफ दिस ट्रीटी, ये आर्टिकल बारह है इसका, provisions of this treaty may be modified Under the provisions of paragraph 3 shall continue to be in force until terminated by a duly ratified treaty. और तीन में है कि the provisions of the treaty may be, uh, provisions of this treaty may be modified by a duly ratified treaty. मतलब हर तरह से आपने अपने हाथ बाँध लिए, पता नहीं क्या सोच के कि Pakistan जो है वो आपका कितना बड़ा उपकार मान लेगा इससे, या Pakistan आपका कितना बड़ा मित्र बन जाएगा ऐसा करने से। ऐसा हुआ कुछ भी नहीं। और सबसे बड़ी जो इसमें घटना है वो घटना ये हुई कि भारत ने जब ये कैलकुलेशन किया तो इस कैलकुलेशन में जो Pakistan अधिकृत कश्मीर था, कैलकुलेशन में वो पानी जो है उसने वो Pakistan के हिस्से में माना, यानी कि अप्रत्यक्ष रूप से यह मान लिया कि जो Pakistan के अधिकार वाला कश्मीर है, जिसको हम पीओके कहते हैं या पीओजेके कहते हैं, उस पर Pakistan का अधिकार है, उसके पानी पर Pakistan का अधिकार है। तो फिर एक प्रकार से जो भारत का जो स्टैंड रहा है कि जो Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर है वो भारत का अखंड अटूट हिस्सा है, वो भी एक प्रकार से इन्होंने कॉम्प्रोमाइज किया। इसी में मंगला डैम बनाने का भी इन्होंने अख्तियार दे दिया, ये अधिकार दे दिया। मंगला डैम जो है वो जो Pakistan ऑक्यूपाइड कश्मीर है उसके अंतर्गत बन रहा है। तो आज जो भाशा डैम बना रहे हैं ये गिलगित बाल्टिस्तान में, उसको फिर ये किस मुंह से इसका विरोध करता है? उस समय मंगला डैम बनने का इन्होंने कोई विरोध नहीं किया। आज जो है Pakistan क्या करता है कि भारत जो भी डैम बनाता है उसमें सब में अड़चने डालता है, उसमें सब में डिस्प्यूट डालता है, डिस्प्यूट डाल के उसको, अ, लीगल कोर्स में ले जाता है, जो मैंने बताया आपको, जो आर्टिकल 7 के अंतर्गत है, आर्टिकल 9 के अंतर्गत, आर्टिकल 9 के अंतर्गत हर चीज़ को डिस्प्यूट में ले जाता है। और जो वर्तमान जो समस्या उत्पन्न हुई है वो किस लिए उत्पन्न हुई है? ये इसलिए उत्पन्न हुई है कि भारत का जो किशन गंगा और रतले जो डैम है, जो, अ, कश्मीर वैली में आते हैं, उस पे इन्होंने, किशन गंगा कश्मीर वैली में आता है, रतले डैम चिनाब पे, इन दोनों में इसने 2015 से अड़चन डाली हुई है और 2015 से लगातार जो न्यूट्रल एक्सपर्ट की बात की थी पहले Pakistan ने, पहले उसको फिर विड्रॉ कर लिया। उस विड्रॉ करने के बाद फिर भारत ने कहा कि न्यूट्रल एक्सपर्ट अपॉइंट करो, वो नहीं करके 5-7 साल से कुछ नहीं कर रहे और अब जाके कह दिया कि साहब कि हम तो सीधे कोर्ट ऑफ आर्बिट्रेशन में जाएंगे। तो भारत ने कहा कि भाई ये दोनों काम एक साथ नहीं हो सकते, ये ग्रेडेड डिस्प्यूट रेजोल्यूशन है। और भारत ने नोटिस दे दिया कि साहब हम अब इसको रिव्यू करेंगे। वैसे रिव्यू करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता नहीं है, मैं तो लगातार इसको कह रहा हूँ, रिव्यू की बात तो छोड़िए, मैं तो कह रहा हूँ कि भारत जो है इसको यूनिलैटरली खारिज कर सकता है। क्यों? क्योंकि ये ट्रीटी दो देशों के बीच में ही है, इसको रेटिफाई किया है भारत की पार्लियामेंट ने, जब चाहें तब वो रेटिफिकेशन भारत विड्रॉ कर सकता है। पार्लियामेंट रेटिफिकेशन विड्रॉ करें और ये ट्रीटी null and void करे। क्यों मैं ये क्यों कह रहा हूँ? क्योंकि भारत ने जिस आशा से इस ट्रीटी को कंक्लूड किया था, बनवाया था Pakistan के साथ में, उसके जो भी जो भी उसके मानक थे और जो भी उससे आशाएं थीं वो सारी व्यर्थ साबित हुई। Pakistan ने इसके बाद भारत का न तो कोई उपकार माना और न भारत से इसमें किसी भी प्रकार का सहयोग किया। लगातार वो पानी जो भारत दे रहा था, ये 80% पानी वो सारा का सारा बहाता रहा वो अरब सागर में, उसका न तो स्वयं उपयोग किया न भारत को उपयोग करने दिया। और जब भारत उपयोग करने चलता है तब वो समस्या उत्पन्न करता है। वैसे भारत ने बहुत सारे बांध बना लिए हैं जम्मू और कश्मीर में, और अब जम्मू और कश्मीर राज्य जो है वो हाइड्रो पावर के कारण एक प्रकार से बिजली में, बिजली उत्पादन में आत्मनिर्भर हो गया है और संभवतः कुछ दिनों में वो बिजली एक्सपोर्ट भी करने लगे। वो बात तो अलग है कि भारत ने अपने विकास के आयाम बनाए हैं और वो Pakistan के विरोध के उपरांत भी बनाए हैं, लेकिन Pakistan को हमारी पानी के ऊपर क्यों अधिकार देना चाहिए? हमारी जो पंचमक्कार लॉबी है वो जानते हैं क्या तर्क देती है कि अरे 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 नहीं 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 नहीं, इससे अगर छेड़छाड़ की तो फिर चीन भी जो है वो छेड़छाड़ कर देगा। चीन को छेड़छाड़ करने दीजिए। सतलज से और ब्रह्मपुत्र से मात्र 10 से 15% पानी आता है भारत का, बाकी सारा जो पानी है चाहे वो सतलज का हो, चाहे सिंधु का हो और चाहे ब्रह्मपुत्र का हो, वो सारा का सारा भारत में ही उसमें पानी मिलता है। और जो कैलकुलेशन किए गए Indus Waters Treaty में वो भी उसी हिसाब से किए गए। और बनाए ना वो बांध, रोक तो ले भाई पानी, मैं कहता हूँ चीन रोक के लेके जाएगा कहाँ, तिब्बत से कहाँ लेके जाएगा पानी? अब तो चीन की जो अर्थव्यवस्था है उसमें भी इतनी ताकत नहीं रही कि इतना बड़ा कोई मेगा प्रोजेक्ट जो है वो इस तरह का वो बना सके कि सारा का सारा पानी तिब्बत से ले जाके और उसको जाके अपने क्षेत्रों में डाल सके, क्योंकि जो क्षेत्र हैं उसके जहाँ पानी जाना है वो स्वयं वहाँ से तीन तीन हजार, चार चार हजार, पाँच पाँच हजार किलोमीटर दूर है। तो ये सब मूर्खता की बात है। इसलिए भारत को तुरंत इस ट्रीटी को मेरा मानना है कि स्क्रैप कर देना चाहिए, null and void कर देना चाहिए। तरीका मैंने आपको बता दिया। एक तरफ तो चीन जैसा देश है वो पार्टिसिपेटेड आर्बिट्रेशन में United Nation Commission on Law of the Seas, UNCLOS, UNCLOS की ट्रीटी का सिग्नेटरी है चीन। फिलीपींस ने उस ट्रीटी के अंतर्गत उसके उसके साथ में आर्बिट्रेशन किया, चीन हार गया, उसके बाद भी उसने नहीं माना। क्या कर लिया किसी ने चीन का? ये अंतर्राष्ट्रीय समझौते हैं, जब तक आपस में विश्वास है तभी तक चलते हैं। न्यूक्लियर ट्रीटी की थी ना अमेरिका ने ईरान से, ओबामा साहब करके गए थे, ट्रंप आए खत्म कर दी। ये अंतर्राष्ट्रीय समझौतों में उसको जो है वो लग, इस तरह का कोई ब्रह्म वाक्य मान के चलना ये भारत की एक बहुत बड़ी गलती रही है। और बार बार उसको तरह जगह भांति भांति के प्लेटफॉर्म से बार बार इस चीज़ को स्वयं अपनी ओर से कहते जाना। अभी भी ये दोबारा कहेंगे, मैं बता रहा हूँ आपको कि भारत की तरफ से इस तरह की आवाज़ें कुछ लोग उठाएंगे, मंत्री नहीं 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 देखिए ये तो हमारे लिए तो ये बिल्कुल पत्थर की लकीर है, इसमें तो कोई परिवर्तन नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? इसको तो तुरंत समाप्त होना चाहिए। जो रिव्यू का आपने दिया है वो ठीक है, रिव्यू का मामला लंबा है, इसको शॉर्टकट कीजिए। Pakistan टेढ़ी पूंछ है कुत्ते की, वो नहीं सुधरने वाली, इसको समाप्त किया जाए, क्योंकि Pakistan ने न केवल असहयोग किया है अपितु जो पानी उसको मिला है उसको बर्बाद किया है। चिनाब का पानी भारत पूरी तरह से उपयोग में ला सकता है और ये एक पिछला एपिसोड मैं कर चुका हूँ, इसमें मैंने बताया है कि कैसे चिनाब का पानी सलाल के आगे और ब्रिज बना के उसको और लाया जा सकता है, और <clears throat> जो बगलीहार डैम है वहाँ से पानी लाया जा सकता है टनल्स बना के, और बहुत आसानी से उसको फिर ये इधर रंजीत सागर में डाल के और पानी और एक्स्ट्रा जो है वो पूरा का पूरा जो राजस्थान का जो भी क्षेत्र बचा हुआ है या पंजाब हरियाणा का कोई क्षेत्र बचा हुआ है तो वहाँ भी पानी पूरा डाला जा सकता है। ये अलग बात है कि पंजाब ने उस पानी का इतना दुरुपयोग किया कि अब पंजाब में <clears throat> जहाँ नहरें हैं वहाँ पर सेम की समस्या हो गई, सेम मतलब वाटर लॉगिंग की, और जहाँ नहरें नहीं हैं वहाँ उनकी देखा देखी उन्होंने अपनी वाटर टेबल जो है वो इतनी नीचे कर दी है कि डेजर्टिफिकेशन होने वाला। खैर वो दूसरे विषय हैं, उन पर अभी बात नहीं करता। अभी तो मैं केवल ये कह रहा हूँ कि मैं स्वागत कर रहा हूँ इस बात का कि भारत ने आर्टिकल 12 के अंतर्गत इस ट्रीटी के मॉडिफिकेशन के, इस ट्रीटी के रिव्यू करके इसको मॉडिफाई करने के लिए नोटिस दे दिया है Pakistan को। और मैं पूरी तरह से आप लोगों से अनुरोध करूंगा कि आप लोग भी दबाव डालें कि इस ट्रीटी को रिव्यू करने के लंबे प्रोसेस में ना पड़कर इस ट्रीटी को तुरंत समाप्त कर देना चाहिए, क्योंकि Pakistan जो अपनी ट्रीटी है, जो Pakistan ने भारत से Liaquat-Nehru Pact साइन किया था, उसके अंतर्गत जो उसने कहा था कि माइनॉरिटीज़ को प्रोटेक्ट करेगा, उसको पूरी तरह से उसने उसका वायलेशन किया है, पूरी तरह से उसका अतिक्रमण किया है और वहाँ पर हिंदुओं को लगातार न केवल प्रताड़ित किया जा रहा है, संवैधानिक रूप से भी उनको दूसरे दर्जे का नागरिक बनाया गया है, उनको बराबर के अधिकार नहीं दिए गए हैं, वहाँ पर ज्वाइंट इलेक्टोरेट नहीं है, हर प्रकार से हिंदू जो है वहाँ पर दूसरे दर्जे का नागरिक बनकर रह रहा है, एक प्रकार से जजिया दे रहा है, प्रताड़ित दे रहा है और साथ में अपनी बहन बेटियों को खोता जा रहा है इन इस्लामी दरिंदों के हाथों। तो मैं आपसे आग्रह करूंगा कि इसके कमेंट्स में आप अपने सुझाव दें, आप ये बताएं कि आप मेरी इस बात से सहमत हैं या नहीं हैं, और यदि सहमत हैं तो आपके पास जो भी SOCIAL MEDIA का अस्त्र है उसके सहारे आप इस रिव्यू का समर्थन करते हुए प्रधानमंत्री मोदी से ये कहें कि एक कदम और आगे बढ़िए और इसको null and void कीजिए, और कारण भी बता सकते हैं जो मैंने आपको बताया। इसलिए आप सभी लोगों को बहुत बहुत धन्यवाद देते हुए जय हिंद, वंदे मातरम।